Hello everyone and welcome back. बहुत दिनों से वीडियोस नहीं आ रही थी जस्ट because हमारा चैनल बहुत ही बड़ी मुसीबत में है। I hope जल्दी ये सब कुछ ठीक हो जाए। उससे पहले please don't forget to subscribe my second channel. Drama की स्टार्टिंग सबसे पहले एक वॉर से होती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे सोल्जर एक दूसरे को मार रहे थे। बहुत सारे मेजर क्लैन के जो लोग हैं वो आपस में लड़ रहे होते हैं, जियांग, लैन और जिन। ये सारे क्लैन के लोग एक दूसरे को मारने में लगे हुए थे। तभी हम यहाँ पर अपने मेन लीड वू शियांग को देखते हैं। पर उसे बहुत सारे लोगों के कर्ज सुनाई दे रहे थे जो कि उसे कर्ज कर रहे थे कि वू शियांग को एक अच्छा इंसान समझकर जियांग क्लैन ने अडॉप्ट किया था। लास्ट में एक मर्सीलेस डेविल में बदल गया और इसकी वजह से वो क्लैन अभी तक पछता रहा है कि उन्होंने वू शियांग को आखिर अडॉप्ट क्यों किया। वू शियांग की वजह से ये सब कुछ हो रहा है, उसके काले जादू ने सब कुछ बर्बाद कर दिया। वू शियांग ये सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और उसके बाद वो वहीं से कूदने लगता है। तभी अपनी ड्रामे की एक और मेन लीड लैन को देखते हैं जो कि वू शियांग को पकड़ लेता है जबकि उसके हाथों से खून निकल रहा था। यहाँ पर वो वू शियांग से कहता है कि तुम ऐसे नहीं मर सकते। तभी हम यहाँ पर एक और मेन कैरेक्टर जियांग चैंग को देखते हैं जो कि पीछे से आकर एक तलवार वू शियांग की तरफ फेंकता है और उसके बाद वू शियांग वहाँ से नीचे गिर जाता है और कहता है कि तुम मरना ही डिजर्व करते हो। सो इसके बाद हमारी स्टोरी 16 ईयर लेटर की दिखाई जाती है। अब 16 साल बाद की स्टोरी हमें दिखाई जा रही है। यहाँ पर हम बहुत सारे डिसिपल्स को देखते हैं। यहाँ पर उनके मास्टर उनको वू शियांग के बारे में स्टोरी सुना रहे थे कि कैसे वो काला जादू और डार्क मैजिक की वजह से सब कुछ बर्बाद हो गया। वू शियांग की वजह से उस टाइम बहुत ही बड़ा कत्लेआम हुआ था। इसकी वजह से सभी लोग वू शियांग को हेट करते हैं, सिवाय कुछ लोगों को छोड़कर जो कि उसके फ्रेंड्स हुआ करते थे। उसमें लैन भी एक इंसान है। उसके बाद हम मो युआन नाम के एक बंदे को देखते हैं जो कि मो फैमिली से बिलोंग करता है। इसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं कि उसने बहुत सारा काला जादू अपने आसपास किया हुआ है। फर्श पर बहुत ही सारा ब्लड रहता है और उसके बाद ये मो युआन को देखते हैं जो कि अचानक से ही चेंज हो जाता है। हम बात करें तो मो युआन को उसके फैमिली मेंबर्स बहुत ही ज़्यादा तड़पा कर रखते हैं, उसे कभी भी अच्छे से बिहेव नहीं करते। इसके बाद मो युआन जितना भी ब्लैक मैजिक जानता था उसकी वजह से वो वू शियांग की स्पिरिट को समन कर लेता है ताकि वो खुद को सेक्रीफाइस कर कर उन लोगों से बदला ले सके जो कि उसे हमेशा से परेशान किया करते थे। उसके हिसाब से वू शियांग भी एक मर्सीलेस किलर है जो कि उसकी सारी फैमिली मेंबर्स को मार देगा और उसका बदला ले लेगा। सो वू शियांग अब मो यान की बॉडी में था। यहाँ पर वो अपने आप को दोबारा से जिंदा पाकर बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो सोचता है कि आखिर वो जिंदा कैसे हो सकता है, वो तो सालों पहले मर चुका है। तभी उसे पता चलता है कि उसे मो यूयान ने समन किया है। के बाद यहाँ पर उसका ब्रदर आता है जो कि उसका फैमिली ब्रदर होगा जो कि उन पर राज करते हैं। यहाँ पर वो उसे किक करने लगता है और कहता है कि चलो जल्दी उठो, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, और मैंने सुना है आजकल तुम बहुत ब्लैक मैजिक करने लगे हो, चलो यहाँ से निकलो। इसके बाद वो वोशियान को मारने लगता है, पर वोशियान कहता है कि अच्छा तो ये लोग हैं जिनसे मुझे बदला लेना है और उसके लिए मुझे इस बंदे ने इस बॉडी में समन कर लिया। इसके बाद वो उठता है और वहाँ से बाहर निकलने लगता है। यहाँ पर उसे एक बंदा देख लेता है और कहता है कि मोयुयान तुम तो पागल हो ना, तुम यहाँ पर क्यों निकल रहे हो, चलो चलो जल्दी अंदर घुस जाओ और बंद हो जाओ, तुम्हारा बाहर आना सही नहीं है। इसके बाद यहाँ पर वुशियन कहता है कि ये सब लोग पागल बोल रहे हैं, मतलब मोयू यहाँ सच में पागल होगा। इसके बाद अपना मैजिक दिखाता है और उस बंदे को वहीं पर स्टैचू बना देता है। आफ्टर दैट उसका स्नैक्स लेकर आगे निकलने लगता है और कहता है कि सिक्सटीन ईयर्स पहले ये स्नैक्स और काफ़ी टेस्टी हुआ करते थे, सारा टेस्टी बदल गया सोलह सालों में, आखिर मैं क्या चेंज हुआ। इसके बाद हम मो फैमिली के मेन मेंबर्स को देखते हैं। यहाँ पर उसकी हेड बहुत सारी कल्टीवेटर से बात कर रही थी। कल्टीवेटर्स वो होते हैं जो कि डार्क स्पिरिट को कैद कर लेते हैं। यहाँ पर मो फैमिली ने उनको यहाँ पर इसलिए बुलाया था बिकॉज उनके क्लैन के आसपास बहुत सारी इविल स्पिरिट ऐसे ही घूमती रहती हैं और इसकी वजह से वो बॉडी को पसेस कर कर उन्हें मार भी देते हैं। इसके बाद इन गोशु क्लैन के कल्टीवेटर्स को इसीलिए बुलाया गया था। यहाँ पर बहुत सारे डिसिपल्स रहते हैं और सभी को वार्न करते हैं कि रात में कोई भी बाहर ना निकले और हम सभी को पकड़ लेंगे। इतने में ही यहाँ पर वुशियान आ जाता है और नौटंकी करने लगता है, सबको चिल्ला चिल्ला कर बताता है कि फैमिली मेम्बर्स मेरे साथ कितनी जाती करते हैं, वो मुझे मारते हैं। इसके बाद वुशियान सभी के सामने आ जाता है। यहाँ पर मो फैमिली के लोग कहते हैं कि इसे जल्दी से बाहर निकालो, इसे अनलॉक किसने किया। यहाँ पर वुशियान नीचे लेट जाता है और कहता है कि वो कहीं नहीं जाएगा, वो यहीं पर रहेगा और उन सभी को देखेगा कि आखिर कल्टीवेटर कैसे पकड़ते हैं। और मुझे पता है कि तुम लोग बहुत बुरे हो, मेरे साथ बहुत बुरा करते हो, आई रियली हेट यू, मैं सबको बता दूंगा कि तुम लोग मेरे साथ क्या क्या करते हो। तुम्हें पता है, वो उठकर सबको बताने लगता है कि ये लोग मुझे मारते हैं, मुझे टॉर्चर करते हैं और देखो देखो मुझे हर जगह मारा हुआ है। यहाँ पर उनमें से जो मो फैमिली की मेन लीडर रहती है उनका बेटा फ्यूरियस होने लगता है और फिर वो वुशियान को मारने के लिए आगे बढ़ता है। यहाँ पर कल्टीवेटर्स भी थोड़ी हेल्प कर देते हैं और इसके बाद वुशांग अपनी नौटंकी में लग जाता है और कहता है कि देखा देखा इसने मुझे आपके सामने मारा, अब सोचिए अभी मार रहे हैं तो पीछे क्या करते होंगे, मेरी तो ज़िंदगी नर्क बना कर रखी है इन लोगों ने। यहाँ पर मो फैमिली के मेंबर्स कहते हैं कि इसे चुप कराओ नहीं तो बहुत ही बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। इसके बाद हम वुशान को देखते हैं जो कि फाइनली अपने प्लान में सक्सेस तो हो ही चुका था। इसके बाद वो सोचता है कि अब मुझे जल्दी से इस मो फैमिली से बदला लेना है ताकि जिस बंदे ने मुझे समन किया है उसका टारगेट पूरा हो सके। इसके बाद यहाँ पर वो बदला लेने की कोशिश करता है, बाहर निकलता है तो यहाँ पर टेन क्लैन के जो कल्टीवेटर्स हैं वो उन इविल स्पिरिट को पकड़ने के लिए तैयारियां कर रहे थे। इसके बाद यहाँ पर वो वुशान से कहते हैं कि तुम अंदर चले जाओ और रात में बाहर मत निकलना, ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है।
वुशांग तो अपने कमरे में बैठ जाता है और अपना म्यूज़िक प्ले करने लगता है, लेकिन यहाँ पर हम उसी मो फैमिली के एक और लड़के को देखते हैं जो कि उस टाइम फ्यूरियस होकर उसे मार रहा था। वो बाहर निकल जाता है और उस पर ईविल स्पिरिट हावी हो जाती है। इसके बाद वो सभी पर अटैक करने के लिए होता है, पर वुशांग बाहर निकल जाता है और उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश करता है। यहाँ पर लैन क्लैन के लोग देखते हैं कि, कि सभी लोग बाहर निकल गए हैं और ईविल स्पिरिट ने सभी को पसेस कर लिया है। सभी लोगों पर वो ईविल स्पिरिट हावी होने लगती है, उन्हें रोकना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। या फिर वुशांग उनको रोकने की कोशिश करता है और सोचता है कि चक्कर में मेरा बदला भी पूरा हो जाए और उसके बाद जिसके लिए मुझे इस मोयान ने बुलाया है वो पूरा हो जाए। यहाँ पर धीरे धीरे उसके जो सारे घाव हैं वो भी मिटने लगे थे, बिकॉज मो फैमिली से बदला पूरा होता जा रहा था। लेकिन जब वो ईविल स्पिरिट बहुत ही ज़्यादा हावी हो जाती हैं तो यहाँ पर लैन क्लैन के लोग अपने मेन लीडर को समन करते हैं। इसके बाद हम अपने ड्रामे के मेन लीड लैन वोंग जी को देखते हैं। यहाँ पर वो आता है और सभी स्पिरिट को अपनी म्यूजिक से पजेस करता है, उन सभी को रोक देता है। आफ्टर दैट वो उन सभी को ठीक भी कर देता है। यहाँ पर हम वुशियान की बात करें तो वो लैन से छुपने लगता है, बिकॉज उसे पता है कि अगर लैन ने उसे देख लिया तो वो जल्दी उसे पहचान जाएगा। यहाँ पर लैन भी नोटिस करता है कि उसे ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे कि उसने किसी को देखा, लेकिन यहाँ पर वो वुशियांग को नहीं देख पाता। सो एपिसोड वन ही पे एंड हो जाता है और एपिसोड सेकंड हमारा यहीं से स्टार्ट होता है। अगले दिन हम वुशियान को देखते हैं जो कि अपनी डोंकी पर बैठकर वहाँ से भाग जाता है, क्योंकि उसे पता है कि अब मो फैमिली से उसका बदला पूरा हो चुका है। उसने भी उन सभी को इतना टॉर्चर कर दिया, इसके बाद वो कभी भी किसी को भी तंग करने की कोशिश नहीं करेंगे। यहाँ पर वो बाहर निकलता है तो रास्ते में भी उसे बहुत सारे कल्टीवेटर्स मिल जाते हैं। वुशियांग जियांग क्लैन के मेंबर लिंग से भी मिल जाता है। यहाँ पर वो गुस्से में था बिकॉज उसने जो नेट इविल स्पिरिट को पकड़ने के लिए बिछाई थी उसमें दरअसल ह्यूमंस कैप्चर हो चुके थे। इसके बाद वुशियान उन्हें आज़ाद करने के लिए होता है, पर लियांग उन्हें रोक लेता है और कहता है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते, मैंने इन्हें पकड़ा है। यहाँ पर वुशियांग कहता है कि अभी पागल, ये इंसान है ना कि इविल स्पिरिट, और इविल स्पिरिट नेट में कब से बंद होने लगे, अब उनका लॉजिक वही जाने। अभी इन दोनों में लड़ाई हो ही रही थी, इतने में ही जियांग फैमिली का मेन लीडर चैंग आ जाता है और चैंग वही बंदा है जिसने कि वुशांग को सिक्सटीन ईयर्स पहले वहाँ से धक्का दिया था और उसके बाद वुशांग की मौत हो गई थी। यहाँ पर वुशांग जब उसे देखता है तो उससे इग्नोर करने की कोशिश करता है। आफ्टर दैट वो पेड़ के पीछे भी छुप जाता है ताकि कोई भी उसे नोटिस ना करे, बिकॉज यहाँ पर लिन और चैंग दोनों ही होते हैं। अगर इन दोनों में से किसी ने भी उसे पहचान लिया तो बस खेल खत्म। हम बात करें तो अभी इसमें बहुत सारी मिस्ट्रीज हैं जो सॉल्व होने के लिए रह गई हैं। आखिर वुशांग कैसे सभी के लिए ईविल बन गया और लिन उसे अभी भी मिस करता है, वो अभी तक वुशांग को ढूंढने में लगा हुआ है, जबकि चैंग चाहता है कि वुशांग का कहीं भी पता ना चले। सोलह साल पहले वो मर चुका है और यही हकीकत है। बात करें तो चैंग जिन लिंग का अंकल है और ये सभी जियांग क्लैन से ही बिलोंग करते हैं। वूशान को भी जियांग फैमिली ने ही अडॉप्ट किया था। तो लिंग तो अभी तक परेशान था कि आखिर उन लोगों को आज़ाद क्यों करवाया जाए जिसको उसने पकड़ा है। तभी लिंग और चैंग भी इस बात पर गुस्सा होने लगते हैं, पर ऐसे अचानक से लड़ाई तो स्टार्ट नहीं कर सकते ना। अलग अलग क्लैन से बिलोंग करते हैं तो इनमें काफ़ी मनमुटाव भी चलते हैं। लैन क्लैन के कुछ डिसीपल्स को देखते हैं जो कि एक पुराने टेंपल में पहुंचते हैं। यहाँ पर वो एक हेवनली फेरी स्टैचू को देखते हैं। यहाँ पर वू श्यांग को पता चलता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो डेंजरस है। इसके बाद अचानक से वो फेरी स्टैचू ही चलने लगता है। सभी बाहर भागने लगते हैं और वो श्यांग उन सभी की बाहर भागने में हेल्प करता है। इसके बाद वो स्टैचू बाहर भी निकल आता है और यहाँ पर बहुत सारे डिसिपल्स को मारना स्टार्ट करता है। तभी वो श्यांग देखता है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा सीरियस कंडीशन हो रही है। आफ्टर that वो श्यांग द घोस्ट जनरल को समन करता है जो कि फेरी के पास आती है और उसे एक बार में ही डिस्ट्रॉय कर देती है। यहाँ पर वूशांग अपनी फ्रूट की मदद से उसे समन करता है और इसके बाद यहाँ पर सभी को लगता है कि वो श्यांग कोई आम इंसान तो हो ही नहीं सकता। जितना स्टूपिड वो सभी को दिखाता है उतना स्टूपिड तो है भी नहीं। अगर वो स्टूपिड होता तो वो इस घोस्ट जनरल को कैसे समन कर सकता था। इतने में ही यहाँ पर चैंग भी आ जाता है और यहाँ पर लिन भी था। इसके बाद इन सभी को पता चल जाता है कि ये बंदा कोई और नहीं बल्कि वूशांग है। यहाँ पर चैंग वूशांग को पकड़ने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम वूशांग पर हमला कर पाता है, इससे पहले ही लेन उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम ये सब क्या कर रहे हो, ये सब बिल्कुल सही नहीं है। बिकॉज पास्ट में उसने जो कुछ भी किया है वो हमेशा मौत ही डिजर्व करता है। इसके बाद हम वंगशांग को देखते हैं जो कि अपने कुछ पुराने गुड ओल्ड डेज को याद करता है। जियांग क्लैन का एक मेंबर हुआ करता था। चैंग यान ली काफी अच्छे फ्रेंड्स हुआ करते थे। उसके बाद ही हमारा ये पार्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। अभी तो सिर्फ और सिर्फ हमारे कुछ करेक्टर से इंट्रोडक्शन हुआ है। आई होप आपको ये पार्ट पसंद आया होगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe and also subscribe my second channel. Thank you so much guys. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Bye bye.